Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपको Microsoft Access में कैसे Form करते हैं उसका प्रोसेस दिखाऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखो, मैंने पहले से ही एक टेबल यहाँ पे बना के रखा है जिसका नाम मैंने दिया है एम्प्लॉय डिटेल्स। ठीक है, तो अभी इसको हम आपको ओपन करके दिखाते हैं इसमें क्या-क्या फील्ड मैंने लिया है। तो इसमें राइट क्लिक करें, फिर डिज़ाइन व्यू में ओपन क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे देखिए ओपन करके हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे क्या-क्या है। पहले है employee ID, employee name, address, contact number, department, designation and basic. ये सारे फील्ड मैंने यहाँ पे लिया है। ठीक है, अभी हम टेबल को यहाँ से क्लोज कर देंगे। उसके बाद टेबल को हम ओपन करके आपको दिखाएंगे डबल क्लिक करके। यहाँ पे देखिए डेटा शीट व्यू में दिखा रहा है कि यहाँ पे टेबल में हमने कोई डेटा ऐड नहीं किया हुआ है, टेबल ब्लैंक है। तो हम जो डेटा ऐड करेंगे वो Form के थ्रू करेंगे। तो Form क्रिएट करने के लिए हमको पहले क्रिएट टैब में जाना पड़ेगा। वहाँ से हम फॉर्म्स ग्रुप के अंडर Form Design में जाके क्लिक करेंगे। Form Design ऑप्शन में क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे Form Design का विंडो ओपन हो जाएगा। तो याद रखिएगा, Form का सारा जो काम है, यानी कि आप Form में जो जो काम करेंगे वो आपको डिज़ाइन टैब के थ्रू करना है, डिज़ाइन टैब के थ्रू। तो अभी हम क्या करेंगे, टूल्स ग्रुप में जाएंगे, जहाँ से ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड्स नाम का एक ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा। तो ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड में क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे एक विंडो ओपन हो जाएगा जिसका नाम फील्ड लिस्ट होगा। तो उसमें हम लोगों का जो टेबल का नाम है वो दिखाएगा। तो यहाँ पे एक प्लस साइन है, इस पर क्लिक करने के बाद देखिए हमारा जो टेबल में जो फील्ड है वो सारे यहाँ पे दिखा रहा है। तो सारे में हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे। तो डबल क्लिक करने के साथ साथ वो आपका Form का जो विंडो है वहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो ये पहला वाला मैंने किया, अभी हम बाकी को भी करेंगे। देखिए रेजिग्नेशन एंड बेसिक तो हो गया। अभी ये जो फील्ड लिस्ट विंडो है इसको हम क्लोज कर देंगे, फील्ड लिस्ट जो विंडो है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सारा फील्ड को हमने ऐड कर लिया। अभी हम फील्ड लिस्ट विंडो को क्लोज कर देते हैं। अभी हम सारे फील्ड को बीच में लाएंगे और इनको एडजस्ट करेंगे। तो किसी भी फील्ड में आप क्लिक करो तो वहाँ पे बीच में एक डॉट साइन आएगा, जहाँ से क्लिक करके आप सारे फील्ड को एक साइज़ का कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए कुछ फील्ड छोटा कुछ बड़ा है, तो इनको हम एक ही तरीके से एडजस्ट करेंगे। तो बीच में जो डॉट है उससे तो साइज़ हर एक का एक ही होगा। डेजिग्नेशन और लास्ट में हमको हम लोगों का जो है बेसिक उसको भी एडजस्ट कर लेंगे थोड़ा।
तो अभी राइट साइड में जो यहाँ पे फील्ड है इनको भी थोड़ा हम बड़ा करेंगे, क्योंकि जो डेटा एंट्री होगा वो यहाँ पे होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एडजस्ट। अभी इसको थोड़ा ऊपर लेते हैं पेज में, तो हो गया हमारा फील्ड एडजस्ट। अभी इन, इन पे हम कलर या फिर जो बैक कलर फोर कलर होता है या फिर उनका जो फॉन्ट स्टाइल होता है वो थोड़ा चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हमको टूल्स ग्रुप के अंडर प्रॉपर्टी शीट में जाके क्लिक करना होगा, प्रॉपर्टी शीट। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो जो फील्ड है इन सारे को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम प्रॉपर्टी शीट से वो प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे। यहाँ पे हम बैक कलर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट एक सिंबल है जिसमें क्लिक करके कोई भी कलर आप चूज़ कर सकते हो। तो मैं भी यहाँ पे कुछ चूज़ कर देता हूँ। तो फिर हम फोर कलर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी थ्री डॉट है जिसमें क्लिक करके आप कोई भी कलर चूज़ कर सकते हो। तो मैं भी यहाँ पे कुछ चूज़ कर देता हूँ। फिर हमको फॉन्ट नेम में क्लिक करना होगा, फॉन्ट नेम। तो यहाँ पे देखिए वो इफेक्ट दिखा रहा है हमारा जो फील्ड है उसमें। तो अभी हम यहाँ पे क्लिक करके कोई भी फॉन्ट स्टाइल चूज़ कर देंगे। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल का इफेक्ट दिखा रहा है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे आएंगे टेक्स्ट अलाइन, जो कि अलाइनमेंट है उसको हम लेफ्ट कर देंगे। तो यहाँ से लेफ्ट कर दिया। तो ये हमारा जो फील्ड का जो काम है वो यहाँ पे डेकोरेशन फील्ड का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एम्प्लॉय नेम का जो बॉक्स है वो थोड़ा छोटा पड़ गया। तो यहाँ पे हम सारे फील्ड को क्लिक करके एकदम से सारे को ही एडजस्ट कर देंगे, थोड़ा बड़ा कर देंगे। तो ये फील्ड भी एडजस्ट हो गया। तो अभी हम यहाँ पे Title ऐड करेंगे। Title ऐड करने के लिए पहले हमको लेबल में क्लिक करना होगा, फिर लेबल को हम जो Title पोजीशन है वहाँ पे ड्रॉ करेंगे लेबल को, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी जो कोई भी आप लिखना चाहते हो तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, आपका Form का जो Title आप देना चाहते हो यहाँ पे आप दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दे रहा हूँ एम्प्लॉय डिटेल्स। अभी हम बाहर एक क्लिक करेंगे, उसके बाद एम्प्लॉय डिटेल्स जो हेडिंग मैंने दिया है, जो Title दिया है उसको सिलेक्ट करके उसमें भी हम बैक कलर, फोर कलर ये सारे ऐड करेंगे। तो बैक कलर से कोई भी एक बैक कलर यहाँ पे मैंने चूज़ कर दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे फोर कलर में क्लिक कर, करने के बाद फोर कलर में भी कुछ भी फोर कलर आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने फोर कलर भी सेट कर दिया। फिर यहाँ पे फॉन्ट नेम, फॉन्ट नेम जो मैं यहाँ पे कुछ भी सेट कर रहा हूँ, बुकमैन ओल्ड स्टाइल, आप भी कोई भी सेट कर सकते हो। यहाँ पे फॉन्ट साइज इसको थोड़ा इंक्रीज कर देते हैं क्योंकि ये हेडर है, ये थोड़ा बड़ा होगा तो अच्छा लगेगा देखने में। तो अभी हम टेक्स्ट अलाइनमेंट जो है, टेक्स्ट अलाइन, इसको हम सेंटर करेंगे।
सेंटर, तो सेंटर कर दिया। देखिए वो जो हेडिंग है वो एकदम बीच में आ गया। तो साइज़ थोड़ा और इंक्रीज कर देते हैं तो अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है। अभी हेडिंग भी हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने Title और सारे फील्ड को यहाँ पे कलर देके एडजस्ट कर लिया, ठीक है। अभी हम आएंगे Form के मेन पार्ट के ऊपर, जो है बटन ऐड करना। तो जो कंट्रोल्स ग्रुप के अंडर यहाँ पे देखिए बटन एक ऑप्शन है जिसमें हम क्लिक करेंगे, जिसके थ्रू सारे डेटा को नेविगेट करते हैं हम। तो पहले वाला बटन को हम मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, फिर एक विंडो ओपन होगा जहाँ पे दो ग्रुप रहेंगे, एक कैटेगरीज और एक एक्शंस। तो कैटेगरीज ग्रुप से हमको रिकॉर्ड नेविगेशन में क्लिक करना होगा और एक्शंस ग्रुप से गो टू फर्स्ट रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आइकॉन आ गया। फिर हम नेक्स्ट और एक बार नेक्स्ट और फिनिश में क्लिक करेंगे तो पहला वाला जो बटन है वो यहाँ पे देखिए ऐड हो गया। अभी हम दूसरा बटन ऐड करेंगे, फिर से हम बटन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बटन हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं। सेम कैटेगरीज से हमको रिकॉर्ड नेविगेशन में ही रहना होगा और एक्शन से हम गो टू प्रीवियस रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आइकॉन आ गया। फिर हम करेंगे नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, फिर फिनिश। ये हो गया हमारा दूसरा बटन ऐड। इसको थोड़ा एडजस्ट करते हैं। हम्म। अभी हम तीसरा बटन ऐड करेंगे। तो यहाँ पे तीसरा बटन मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया। तो यहाँ पे मैंने कैटेगरीज ग्रुप से मेरे को रिकॉर्ड नेविगेशन में रहना पड़ेगा और एक्शंस ग्रुप से गो टू नेक्स्ट रिकॉर्ड में हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आइकॉन आ गया। यहाँ पे कैटेगरीज और एक्शंस को आपको ठीक ठाक देखना होगा। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट, फिनिश कर देंगे तो तीसरा वाला बटन भी ऐड हो जाएगा। उसको हम थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। अभी हम बटन फोर ऐड करेंगे। तो बटन फोर को यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया। फिर यहाँ पे रिकॉर्ड नेविगेशन में ही रहना होगा और एक्शंस ग्रुप से गो टू लास्ट रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे। मतलब कि आपको एक्शंस और कैटेगरीज जो ग्रुप है ये आपको देखना होगा। यहाँ पे देखिए आइकॉन भी आ गया। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट और फिनिश पे क्लिक करेंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, ये चारों बटन को थोड़ा एडजस्ट करेंगे, मतलब कि थोड़ा बीच में लाएंगे, ठीक है। अभी इनको सिलेक्ट करके और थोड़ा राइट साइड में लाएंगे। अभी हम क्या करेंगे, बटन नंबर फाइव ऐड करेंगे। तो बटन में क्लिक किया तो पहला वाला बटन हमने यहाँ पे ड्रॉ किया। यहाँ पे थोड़ा चेंजेस होगा। कैटेगरी से हमको रिकॉर्ड ऑपरेशंस में क्लिक करना होगा और एक्शन से ऐड न्यू रिकॉर्ड में। फिर हम करेंगे नेक्स्ट और ऊपर देखिए टेक्स्ट एक ऑप्शन है जिसपे क्लिक करने के साथ साथ ऐड रिकॉर्ड यह लिखाई वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो अभी हम करेंगे नेक्स्ट, फिर कर देंगे फिनिश। देखिए पहला वाला जो बटन है वो रिकॉर्ड ऑपरेशन का वो ऐड हो गया। अभी दूसरा ऐड करते हैं, फिर बटन को ड्रॉ किया, फिर हम रिकॉर्ड ऑपरेशंस में क्लिक करेंगे कैटेगरीज से।
और एक्शन से हम सेव रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे, सेव रिकॉर्ड। फिर हम करेंगे नेक्स्ट और टेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो सेव रिकॉर्ड लिखा ही आ जाएगा। फिर हम नेक्स्ट, फिर फिनिश कर देंगे। तो ये हो गया हमारा सेकंड बटन ऐड। और अभी हम थर्ड बटन को ऐड करेंगे। तो थर्ड बटन को यहाँ पे ड्रॉ किया, फिर यहाँ पे रिकॉर्ड ऑपरेशंस में ही क्लिक करना होगा और यहाँ से देखिए डिलीट रिकॉर्ड नाम का एक ऑप्शन यहाँ पे है। फिर हम करेंगे नेक्स्ट, फिर हम करेंगे टेक्स्ट, तो डिलीट रिकॉर्ड आ गया। अभी हम नेक्स्ट और फिनिश कर देंगे तो डिलीट रिकॉर्ड नाम का जो बटन है वो भी आपके विंडो में ऐड हो जाएगा। फिर हम इसको एडजस्ट करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा एरो की देके हम थोड़ा एडजस्ट कर रहे हैं। ये हो गया हमारा बटन सारे एडजस्ट। तो अभी हम यहाँ पे एक Background ऐड करेंगे, जिसके लिए हम Rectangle में क्लिक करेंगे जो कि कंट्रोल्स ग्रुप के अंडर है। तो Rectangle में क्लिक करेंगे और Rectangle को हमारा Form के ऊपर ड्रॉ कर देंगे एज ए Background. तो इसको हम ड्रॉ किए। अभी हम इसका कोई भी कलर लेंगे प्रॉपर्टी शीट से, बैक कलर। तो यहाँ पे देखिए बैक कलर में क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम कोई भी कलर आप यहाँ से चूज़ कर दे सकते हो। फिर हम क्या करेंगे, जो Rectangle है उसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए पोजीशन एक ऑप्शन होगा, जहाँ से हम सीधा यहाँ पे सेंड टू बैक में क्लिक कर देंगे। तो ये बैक Rectangle जो है एज ए Background यूज़ हो जाएगा। अभी Rectangle को थोड़ा एडजस्ट करेंगे। ये हो गया एडजस्ट। अभी हमारा Form का काम कंप्लीट हो गया। अभी हम प्रॉपर्टी शीट जो है इसको हम क्लोज करेंगे। अभी हम सेव टूल में क्लिक करेंगे Form को सेव करने के लिए। यहाँ पे Form का नाम देना होगा कोई भी। यहाँ पे मैंने दे दिया Form, जस्ट एक बार ओके कर देंगे। अभी हम Form Design विंडो को क्लोज कर देंगे तो हमारा Form कंप्लीट हो गया। अभी मैं इसको आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा Form रेडी हो गया। तो अभी यहाँ पे जो बटन है इनको यूज़ करके हम डेटा ऐड करेंगे। तो ऐड रिकॉर्ड में क्लिक किए तो यहाँ पे देखिए हम कोई भी नाम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो ये मैं यहाँ पे नाम ऐड कर रहा हूँ, फिर address, contact number, department bank दे दिया, मैनेजर, और ये उनका बेसिक पे। अभी हम सेव रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली डेटा जो है आपका टेबल में सेव हो गया। अभी देखिए हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। ये टेबल को मैंने ओपन किया, ये देखिए टेबल में ऑटोमेटिकली वो वाला डेटा ऐड हो गया। अभी हम ये टेबल को क्लोज करके कुछ और डेटा ऐड करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं नाम एंट्री कर रहा हूँ, फिर सॉरी फिर एड्रेस दे देते हैं, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, डिपार्टमेंट हम बैंक दे देंगे। अभी हम बेसिक डालेंगे, इसके बाद हम सेव रिकॉर्ड में क्लिक करके डेटा को सेव करेंगे। तो ये डेटा फिर सेव हो गया। अभी हम प्रीवियस रिकॉर्ड में क्लिक करके प्रीवियस डेटा और नेक्स्ट रिकॉर्ड में क्लिक करके नेक्स्ट डेटा भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। अभी ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे और तीसरा डेटा ऐड करेंगे। तो यहाँ पे नाम मैंने एंट्री कर दिया, इसके बाद एड्रेस, फिर कॉन्टैक्ट नंबर, अभी डिपार्टमेंट डालेंगे, डेजिग्नेशन असिस्टेंट मैनेजर दे दिया और यहाँ पे बेसिक दे देंगे, बेसिक दे देंगे। इसके बाद इसको भी हम सेव रिकॉर्ड में क्लिक करके सेव कर देंगे। अभी हम प्रीवियस में जाके प्रीवियस डेटा और नेक्स्ट में जाके नेक्स्ट डेटा भी देख सकते हैं। अगर फर्स्ट में जाना है तो फर्स्ट रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे और लास्ट में जाना है तो लास्ट रिकॉर्ड में भी क्लिक करके देख सकते हैं।
तो ऐसे आप डेटा को ऐड करके सेव रिकॉर्ड में क्लिक करके आप डेटा को सेव कर सकते हो। अभी हम टेबल को ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो तीन डेटा मैंने वहाँ पे ऐड किया था वो तीन डेटा यहाँ पे ऐड हो गया। अब इसको हम क्लोज करेंगे। तो ऐसे आप Form Design को यूज़ करके Form आप कर सकते हो Access में। Thank you for watching the video. Please keep your support.